नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल देसी एग्रीकल्चर में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सोयाबीन की फसल में होने वाली बीमारियों खरपतवार के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, सोयाबीन भारत में बोई जाने वाली फसलों में प्रमुख प्रमुख फसलों के अंतर्गत आता है। भारत में सोयाबीन के क्षेत्र आते हैं। मध्य प्रदेश में तिरपन प्रतिशत सोयाबीन की बुआई की जाती है। उसके अलावा महाराष्ट्र चौंतीस प्रतिशत, राजस्थान सात प्रतिशत, आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश एक प्रतिशत और उसके अलावा आता है कर्नाटक में दो प्रतिशत सोयाबीन की बुआई की जाती है। इसके अलावा बच्चे कुछ अन्य राज्यों में भी हल्की बुआई, थोड़ी बहुत बुआई सोयाबीन की की जाती है। दोस्तों, सोयाबीन का उपयोग ज़्यादातर प्रोटीन के रूप में काम में काम में लिया जाता है और इसके अलावा भी कुछ और काम में भी सोयाबीन का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, लेकिन पिछले कुछ समय से सोयाबीन का जो हमें उत्पादन मिलना चाहिए वो हमें उत्पादन नहीं मिल पा रहा है। इसके पीछे के कारण है बीमारी, क्योंकि आजकल फसलों में बीमारियों का प्रकोप भी ज़्यादा होने लग गया है और उसके अलावा कीट और इल्लियों का प्रकोप, फिर मौसम और चौथे नंबर पर आता है खरपतवार। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सोयाबीन में होने वाले खरपतवार के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, खरपतवार के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बात करें हम तो खरपतवार दो प्रकार के होते हैं। एक खरपतवार होता है चौड़ी पत्ती का और दूसरा होता है घास। घास वाले खरपतवार को हम सक्रिय पत्तियों वाला खरपतवार भी बोल सकते हैं। चौड़ी पत्तियों में खर, वो खरपतवार आते हैं जिनकी जो बुआई के समय दो पत्तों के साथ उगते हैं, ऊपर आते हैं, ज़मीन के ऊपर आते हैं और उनकी पत्तियां चौड़ी होती हैं। आपको स्क्रीन पर फोटो भी दिखाई दे रहा होगा। और घास के अंतर्गत वो आते हैं जो बुआई में, जो बुआई की क्या जो जब वो ज़मीन के ऊपर आते हैं उगकर तो उनमें एक पत्तियों के साथ आते हैं और उनकी पत्तियां लंबी रहती हैं। लंबी और संकरी पत्तियां होने के कारण इसे संकरी पत्तियों वाला खरपतवार भी बोला जाता है। दोस्तों, अब आपको क्या करना है कि आपको इसमें खरपतवार कब स्प्रे, खरपतवार को कब इसमें ख़त्म करना है ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। दोस्तों, आपको जब कम से कम आपकी सोयाबीन की फसल, दोस्तों सोयाबीन की बात कर रहे हैं तो सोयाबीन की फसल कम से कम 25 दिन की हो जानी चाहिए। 25 दिन के होने के बाद ही आपको इसमें खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे आप कर सकते हो। और इसमें कम से कम जो मतलब खरपतवार होते हैं उनके चार पत्तियों, चार पांच पत्तियों के खरपतवार हो जाना चाहिए, तभी आप इसका स्प्रे कीजिए तो आपको फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा।
दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपको खरपतवार करने समय क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए और उसके उसके आगे मैं बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी दवाओं का आप इसमें स्प्रे कर सकते हो। अब हम सावधानियों की बात करें तो दोस्तों जब आप खर जब आप दवा का स्प्रे करते हो स्प्रे करते हो तो ज़मीन में मतलब नमी मौजूद होनी चाहिए। ज़मीन में अभी बरसात बरसात का समय में आप सोयाबीन की बुआई करते हैं जो उसमें बरसात आने के एक दो दिन बाद बाद आपको स्प्रे, इसका स्प्रे कर देना, करना चाहिए। क्योंकि ये जो दवाएँ है होती हैं जो ये ज़मीन से जड़ों को सुखाती हैं, जड़ों को सुखाती हैं, जो जड़ें जड़ों में जो नमी मौजूद होती हैं तो तभी वो काम करती हैं उनका। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि पौधे की जड़ों में नमी मौजूद होनी चाहिए, तभी आपको इसका स्प्रे कर देना, करना चाहिए। और दोस्तों इसके आगे आपको क्या सावधानी रखनी चाहिए कि आपको आवश्यकता अनुसार दवाओं का स्प्रे ही करना चाहिए। अगर आपके खरपतवार खेत में खरपतवार बहुत कम मात्रा में है तो फिर आपको उसमें दवाओं का स्प्रे करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि दोस्तों खरपत दवाओं का स्प्रे करने से खेत की उर्वरा शक्ति भी कम होती है और उससे सोयाबीन के उत्पादन पर भी प्रभाव पड़ता है। और आपके ज़्यादा मात्रा में है खरपतवार है तो आप इसमें दवाओं का स्प्रे कर सकते हो, दवा का स्प्रे कर सकते हो तो आपको इसमें आवश्यकता अनुसार ही करना चाहिए। ये नहीं कि कहीं आप आपके खेत में जैसे एक ही जगह पर ज़्यादा खरपतवार हुए तो आप उसमें ज़्यादा दवाओं का स्प्रे आपको नहीं करना चाहिए। आपको दुकानदार के द्वारा बताई गई दवाओं का दवाओं का मतलब जो स्प्रे का डोज दिया जाता है कि जैसे कि दस एम एल प्रति टंकी या पंद्रह एम एल, तो उन, उस उतना ही आपको इस, इसमें स्प्रे करना चाहिए। और दोस्तों तीसरी महत्वपूर्ण सावधानी यह रखनी चाहिए कि जब आप इसमें स्प्रे करते हो तो उससे पहले आपको इसमें आपको जो वो स्प्रे करने की टंकी होती है उसको अच्छी तरह से धो लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत बहुत किसानों के साथ ऐसा हो जाता है कि वो टंकी धोते नहीं हैं और उसमें दूसरी दवाओं का स्प्रे किया रहता है। पहले मान लीजिए कि आपने मक्का में खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे किया और फिर उसने फिर आपने उस टंकी को धोया ही नहीं, बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ नहीं किया और आपने सोयाबीन में उस दवाओं का स्प्रे कर दिया, तो दोस्तों उसमें क्या होता है कि आपको सोयाबीन की फसल सूख सकती है। तो दोस्तों आपको टंकी को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, फिर आपको उसमें आवश्यकता अनुसार दवाओं दवा का स्प्रे लेना है और उसमें स्प्रे कर देना है। दोस्तों इस सावधानियाँ और खरपतवार के बारे में बात करने के आगे हम बात करें अब तो हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी दवाओं का स्प्रे किया जा सकता है और सबसे बेस्ट दवा कौन सी रहती है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं तो आपको जो मतलब कि चौड़ी पत्ती और संकरी पत्तियों के लिए अलग अलग दवाएँ आती हैं। इससे सबसे पहले बात करें तो संकरी पत्तियों वाला और चौड़ी पत्तियों में जिसके दो पत्ते हैं, यानी कि चौड़ी पत्ती में उगने के बाद दो पत्ते होते हैं, एक दो पत्ते हो, दो पत्ते होते हैं तो उसमें आप जो संकरी पत्तियों वाले दवाओं का स्प्रे करते हो तो भी वो सूख जाता है। उसमें जो सबसे परफेक्ट आता है वो होता है Emezatyper Emezatyper दस प्रतिशत S L Emezatyper दस प्रतिशत एस एल ये दवा आती है, ये इसका टेक्निकल नेम है। अब बहुत बहुत ब्रांड के द्वारा मतलब इसका अलग अलग बनाया गया है, जैसे कि B A B A S F company का एक इसका मतलब एक ब्रांड है परस्यूट। परस्यूट का इस्तेमाल आप इसमें कर सकते हो, फिर नहीं तो आप अडामा कंपनी के वीड ब्लॉक का इस्तेमाल भी कर सकते हो। इसमें आप परफेक्ट परफेक्ट भी आता है एक, आप उसका भी इसमें स्प्रे कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि इसमें आपके मतलब चौड़ी पत्तियों का खरपतवार ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर आपके चौड़ी पत्तियों का खरपतवार इसमें ज़्यादा बड़ा हो गया तो वो इस तो ये दवाई उस पर काम नहीं करेगी, बिल्कुल भी उस पर काम नहीं करेगी। उसमें आपके संकरी पत्तियों का खरपतवार ही खत्म होगा, चौड़ी पत्तियों का खरपतवार खत्म नहीं होगा। तो दोस्तों चौड़ी पत्तियों का खरपतवार ख़त्म करने के लिए एक और दवाई आती है। अब तो दोस्तों उस दवाई का मैं आपको नाम बताऊं तो वो है जो Syngenta कंपनी है। Syngenta एक बहुत बड़ी कंपनी है, तो उसका एक ब्रांड आता है fusiflex. Fusiflex आता है तो वो fusiflex क्या करता है कि आपके चौड़ी और संकरी पत्तियों का खरपतवार ख़त्म कर देता है, बिल्कुल खेत से ख़त्म कर देता है। और दोस्त तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि fusiflex का सही उपयोग कितना होना चाहिए। दोस्तों fusiflex खरपतवार की जो अवस्था होती है वो तीन से चार पत्ती की होती है, तभी उसमें fusiflex काम करती हैं। दोनों प्रकार के खरपतवार, चौड़ी और घास श्रेणी के अंतर्गत जो खरपतवार आते हैं सभी प्रकार के, उनमें fusiflex उनको ख़त्म कर देता है। जब उनकी तीन से चार पत्तियाँ हो जाए तब उसमें आप fusiflex का स्प्रे कर सकते हो। उसमें कितनी मात्रा रखनी चाहिए कि मैं आपको बताऊं तो 400 ml प्रति एकड़, 400 ml को आपको 120 लीटर पानी, 400 ml प्रति एकड़ को 120 लीटर पानी में मिलाकर आपको प्रति एकड़ में उसका स्प्रे कर देना है। दोस्तों याद रहे आपको स्प्रे इसमें बराबर अवस्था में करना चाहिए, कहीं पे ज़्यादा या कहीं पे ज़्यादा या कहीं पे कम नहीं करना चाहिए। और दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो fusiflex और fusiflex और Emezatyper दस प्रतिशत एस एल से बने उत्पाद यानी कि परस्यूट, परफेक्ट, वीड ब्लॉक, उनमें से कौन सी बेस्ट हैं। तो दोस्तों अब बेस्ट का रिजल्ट तो किसानों के ऊपर डिपेंड करता है आपको क्या करना चाहिए। तो लेकिन दोस्तों मैं आपको इसकी एक fusiflex की एक बुराई आती है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जब आप इसका fusiflex का स्प्रे करते हो आपके खेत में, जब आप fusiflex ka spray करते हो तो उसमें फसल को भी मतलब कि झटका लगता है, उससे ज़्यादा नुकसान नहीं होता। लेकिन जैसे आप सोयाबीन को में इसमें इसका स्प्रे करते हो तो एक बार सोयाबीन पीला पड़ जाएगा, आपको लगेगा कि सोयाबीन उसमें सूख जाएगा, लेकिन सोयाबीन वापस से उसमें अपनी रफ्तार पकड़ लेगा, लेकिन वो एक बार उसमें धीमा पड़ जाता है, जिससे आपको तीन से चार दिन आपके सोयाबीन आपको ऐसा लगता है कि जैसे आपने तीन से चार दिन सोयाबीन की बुआई लेट की हो, तीन से चार दिन पीछे पड़ जाता है। और दोस्तों ये इसकी मतलब एक fusiflex में आपको ये ध्यान देने वाली बात है कि इसमें आपकी फसल थोड़ी पीछे पड़ जाती है। और दोस्तों Emezatyper का आप स्प्रे करते हो तो उसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, उसमें केवल खरपतवार सूखता है। लेकिन दोस्तों Emezatyper में में भी मैंने आपको पहले बताया कि एक प्रकार का खरपतवार ही सूखता है, मतलब ख़त्म होता है। उसमें आप चौड़ी पत्तियों का खरपतवार हो तो आप उसमें आपको उसमें fusiflex ka spray करना है। और उसमें अगर आपके दोनों प्रकार दोनों प्रकार का खरपतवार हो तो आपको उसमें fusiflex ka spray करना है। और आपकी केवल घास या संकरी पत्ती वाला खरपतवार ही आता है आपकी खेत में, तो आप उसमें Emezatyper 10% SL का उपयोग कर सकते हो। उसमें बहुत प्रकार के ब्रांड हैं, तो आप कोई सा भी ब्रांड लीजिए, फिर आपको उसको आप उसमें बराबर मात्रा में होता है। और दोस्तों बराबर मात्रा में इसका स्प्रे कीजिए। और दोस्तों Emezatyper का जो स्प्रे होता है तो वो मतलब कि उसमें आपको इसका घोल बनाना पड़ता है पहले। उसमें क्या होता है कि तीन पैकेट होते हैं जो उनको पहले मिक्स करना पड़ता है। एक में एक में आपको मतलब उसमें चिपको चिपको जैसे पौधे के ऊपर चिपकने, खरपतवार के ऊपर चिपकने के लिए, दवा को चिपकाने के लिए एक घोल वो डालना पड़ता है, एक वो पाउडर आता है जो वो डालना पड़ता है, और दूसरा एक नमकीन टाइप का पाउडर आता है, नमकीन की स्ट्रक्चर वाला कुछ आता है केमिकल, जो वो आपको तीनों को मिक्स करना है पहले, फिर उसका घोल बनाना है और फिर आपको स्प्रे करना है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि आपको किस प्रकार से क्या दवाई, ये दवाइयाँ कौन कौन सी दवाइयाँ क्या क्या काम करती हैं। तो दोस्तों अब आप अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें कौन सी दवा का स्प्रे करते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी ये जानकारी आपके लिए बहुत मददगार साबित हुई होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए आप, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।